नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो हमारा जो बायोलॉजी से रिलेटेड हम प्रैक्टिस सेट टॉपिक वाइज करा रहे थे, उसमें आज हमारा पहला लेसन जो था सेल यानी कोशिका, उससे रिलेटेड आज हमारा पार्ट थ्री है। पार्ट दो तक आप नहीं देखे होंगे तो ज़रूर देखिएगा, उसकी वीडियो बन चुकी है जिसमें हम लगभग सौ क्वेश्चन तक जो है पिछले पार्ट तक कवर कर चुके थे। आज हमारा पार्ट थ्री है और ये लास्ट पार्ट है कोशिका से रिलेटेड, यानी कि हम कोशिका टॉपिक लाए थे और कोशिका के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सिर्फ कोशिका से रिलेटेड क्वेश्चन थे, वो हम इस तीन पार्ट में कवर करेंगे। तो ये लास्ट पार्ट है कोशिका का, बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, किसी भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो Khan sir की बुक है, उससे आपको ये प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ, तो बहुत महत्वपूर्ण है। और ऐसे ही हर बायोलॉजी के हर टॉपिक को हम टॉपिक वाइज प्रैक्टिस सेट आपको कराएंगे। तो वीडियो पसंद आ रहा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए हम शुरू करते हैं अपने टॉपिक पर। और आज का हमारा अगला प्रश्न है 110 और 102 प्रश्न है कि डैश डैश कभी विभाजित नहीं होती है। तो कौन सी कोशिका होती है जिसमें कभी भी विभाजन देखने को मिलता नहीं है? तो वो होता है एक ही जगह, वो होता है तंत्रिका कोशिका, जो कि मस्तिष्क में होता है, इसमें कभी भी विभाजित नहीं होता है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, ए वाला विकल्प हमारा दूसरा का सही हो जाएगा, 102 का ए वाला विकल्प। प्रश्न नंबर 103 है कि डैश डैश के पास अपना राइबोसोम और डीएनए है। अपना राइबोसोम होता है और अपना खुद का डीएनए होता है, वो कौन सा कोशिकांग होता है वो आपको बताना है इसमें से। प्रश्न नंबर 103 का विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा कौन सा विकल्प, तो ए और बी, लवक में भी होता है डीएनए और राइबोसोम, और माइटोकॉन्ड्रिया में भी होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है, ऐसे ही प्रश्न बनते हैं। तो दोनों में राइबोसोम और डीएनए खुद का पाया जाता है, तो ये चीजें ध्यान रखिएगा। कौन सा विकल्प सही होगा? डी वाला विकल्प 103 का सही हो जाएगा। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं। प्रश्न नंबर 104 है कि दोहरी झिल्ली युक्त कोशिकांग है, कौन सा ऐसा कोशिकांग है जो दोहरी युक्त झिल्ली कोशिकांग होता है? तो वो हमारा कोशिकांग होता है माइटोकॉन्ड्रिया। डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 104 का। आगे चलते हैं 105 पर। 105 प्रश्न है कि झिल्ली रहित कोशिकांग है, कौन सा कोशिकांग है जो झिल्ली रहित यानी झिल्ली इस पर पाया ही नहीं जाता है, कौन सा कोशिकांग है? तो वो होता है राइबोसोम। डी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 106, डैश डैश में सभी झिल्ली युक्त कोशिकांग अनुपस्थित होते हैं। तो किसमें जो है सभी झिल्ली युक्त कोशिकांग जो है अनुपस्थित होते हैं वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 106 में। तो कौन से, तो वो हो जाएगा हमारा इन सभी डी वाला विकल्प इसमें सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 107। 107 प्रश्न कर रहा है कि मानव कोशिका के संदर्भ में सभी कथन चुने, सही कथन आपको चुनना है, इसमें से कौन सा मिलान जो है सही है वो आपको बताना है। सबसे लंबी कोशिका की बात किया जाएगा तो कौन सा, प्रश्न नंबर 107 का सबसे लंबी कोशिका की बात करें तो वो तंत्रिका कोशिका होती है। सबसे छोटी कोशिका शुक्राणु कह सकते हैं आप। सबसे बड़ी कोशिका जो है मादा अंडाणु होता है, ये मानव में होता है, ध्यान रखिएगा, मानव से रिलेटेड बात हो रहा है, मानव कोशिका से रिलेटेड। तो इस तरह से हम डी वाले विकल्प के साथ जाएंगे, 107 का डी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ आठ, एक सौ आठ है कि सबसे बड़ी कोशिका है, सबसे बड़ी कोशिका इसमें से आपको बताना है, तो शुतुरमुर्ग का अंडा, बी वाला विकल्प हमारा 108 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 109, सबसे डैश डैश सबसे छोटी कोशिका है, कौन सी भैया सबसे छोटी कोशिका है वो आपको बताना है, तो हमारा विकल्प जो सही हो जाएगा वो माइकोप्लाज्मा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 110, एक तंत्रिका कोशिका की लंबाई डैश डैश तक हो सकती है, तो कितनी हो सकती है तंत्रिका कोशिका की लंबाई वो पूछा गया है, तो कितनी हो सकती है, 1 मीटर लगभग हो सकती है। ए वाला विकल्प हमारा 110 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 111, प्रश्न नंबर 111 है कि डैश डैश को कोशिका विज्ञान का क्लासिकल काल कहा जाता है। कौन से समय को कोशिका विज्ञान का क्लासिकल काल कहा जाता है, तो वो था 19वीं सदी का जो समय था उसी को कोशिका विज्ञान का क्लासिकल समय कहा जाता है। डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 112 है कि लवक की खोज किसने की, लवक की खोज किसने की वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 112 में। तो हिकल नामक वैज्ञानिक थे, उन्होंने किया था। ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 113, केंद्रक में केंद्रिका की खोज किसने की वो आपको बताना है। तो केंद्रक में केंद्रिका की खोज पूछ रहा है तो किसने किया था, तो वो भी फोटान नामक वैज्ञानिक, फोटाना नामक वैज्ञानिक थे, उन्होंने किया था। ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 114, कुत्ते में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है वो आपको बताना है। मनुष्य में आपको पता होगा मानव में कि 46 होता है, तो कुत्ते में कितना, तो 46 कुत्ते में भी होता है। 114 का हमारा सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। तो मानव कुत्ता एक समान। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 115, आलू में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 115 का विकल्प जो हमारा सही होगा वो मनुष्य से 2 ज्यादा होता है, 48 होते हैं गुणसूत्र, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 116 की मान भारतीय कोशिका विज्ञान के जनक कहे जाते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है, भारतीय कोशिका विज्ञान के जनक किसे कहा जाता है, तो अरुण कुमार जी थे, उनको कहा जाता है डॉक्टर अरुण कुमार जी। बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 116 का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 117, नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? बहुत अच्छा प्रश्न है। किसमें होता है? तो वो होता है, अभी हमने बताना कि एक लवक में होता है, एक माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। तो इस तरह से हमारा सौ सत्रह का डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। बहुत देखिए आईएएस में पूछा गया क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 118 है कि सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है, तो सौर ऊर्जा को एटीपी में कौन बदलता है वो आपको बताना है। और एटीपी के बाद हमारे ऊर्जा परिवर्तित होता है, तो कौन बदलता है? तो क्लोरोफिल, क्योंकि सौर का संबंध क्लोरोफिल से होता है, हरे पत्तियों से ही होता है। तो बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 119, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही है वो आपको बताना है। तो अगर हम सही कथन की बात करें तो सी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। विषाणु सम एकल तंतु आरएनए अणु से बने होते, तो विषाणु जो है आरएनए के बने होते हैं, ध्यान रखिएगा। और कोरोना भी आरएनए ही विषाणु था, एचआईवी भी आरएनए ही विषाणु है। सिंगल हेलिक्स संरचना पाई जाती है आरएनए में, ध्यान रखिएगा। तो कोई भी विषाणु हो वो सिंगल हेलिक्स संरचना पाई जाती है, इसीलिए उन्हें आरएनए की संरचना में रखा जाता है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 120, साधारण मानव में गुणसूत्र 46 होते हैं, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 121, मानव शरीर की कोशिकाओं में पाए जाने वाले गुणसूत्र जोड़ों की संख्या आपको बताना है, तो 23 जोड़ी होते हैं, इस तरह से आप छियालीस कह सकते हैं। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। देखिए प्रश्न का तरीका कैसा पूछा गया है उस पर फोकस करिएगा आप। प्रश्न नंबर 122, जीवों में अत्यधिक विविधता का कारण है। अत्यधिक विविधता का कारण क्या है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 122 का, तो वो होता है उत्परिवर्तन। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 123 है कि निम्नलिखित में से किसमें लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं? किसमें लिंग गुणसूत्र नहीं होते हैं वो आपको बताना है। तो छिपकली में जो है नहीं होते हैं, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 124 है कि पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार भिन्न होती है? पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार भिन्न होती है वो आपको बताना है। तो सीधा सीधा कोशिका भित्ति से भिन्न होती है, बी वाला विकल्प 124 का हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 125, जंतु कोशिका में निम्नलिखित में से क्या अनुपस्थित होता है वो आपको बताना है कि क्या अनुपस्थित होता है जंतु कोशिका में। तो जंतु कोशिका में अगर हम बात करें तो कोशिका भित्ति या सेलुलोज नहीं पाया जाता, सीधी सीधी। तो ए वाला विकल्प हमारा 125 का सही हो जाएगा, कुछ सोचने की जरूरत भी नहीं है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 126, जैव कोशिका का कौन सा भाग पावर हाउस कहा जाता है? सबको पता है माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। सी वाला विकल्प 126 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर आगे चलते हैं और अगला हमारा 127वां प्रश्न है कि निम्न में से किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहते हैं? वही चीज है माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। तो इस तरह से हमारा विकल्प जो सही होगा वो बी वाला विकल्प 127 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 128, थोड़ा इसको जूम इन कर देते हैं। चलिए 128, प्रश्न नंबर 128, कोशिका का शक्ति स्रोत होता है, बताइए इसमें से कोशिका का शक्ति स्रोत कौन होता है वो आपको बताना है। तो वही माइटोकॉन्ड्रिया। इसी एक ही प्रश्न को कई तरह घुमाकर पूछा जाता है, तो वही चीज है यहाँ पर, कैसे कैसे प्रश्न को घुमाकर पूछा जाता है। प्रश्न नंबर 129, प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है वो आपको बताना है। तो प्लाज्मा झिल्ली की अगर हम बात करें तो वो एक लिपिड की बनी होती है और प्रोटीन की बनी होती है। तो इस तरह से हम डी वाले विकल्प के साथ जाएंगे, ए और बी वाला दोनों विकल्प हो जाएगा सही। प्रश्न नंबर आ जाते हैं 130। प्रश्न नंबर 130 करा कि प्रोटीन संश्लेषण में निम्नलिखित कोशिकांगों में किसकी भूमिका सबसे अधिक महत्वपूर्ण होती है। प्रोटीन संश्लेषण की बात हो रहा है, ध्यान रखिएगा, ये थोड़ा जूम आउट हो जा रहा है इस पर। प्रोटीन संश्लेषण की बात हो रहा है, ध्यान रखिएगा। तो प्रोटीन संश्लेषण की अगर हम बात करें तो वो हमारा जो विकल्प जो कौन सा सही होगा, क्योंकि प्रोटीन कौन निर्माण करता है, एक तो राइबोसोम करता है और एक अंतःप्रदत्त जालिका। अंतःप्रदत्त जालिका की बात करें तो उसमें खुदरी जो अंतःप्रदत्त जालिका होती है उसमें जो है प्रोटीन संश्लेषण करने की क्षमता होता है। तो इस तरह से हम बी वाले विकल्प के साथ 130 के बी वाले विकल्प के साथ जाएंगे। आगे चलते हैं, अगला हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर 131, मानव शरीर में किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? लसिका कोशिकाएं की बात हो रहा है, किस अंग को कोशिकाएं में बनती हैं लसिका कोशिकाएं? तो किस में बनती है? तो वो तिल्ली होती है ना, उसमें बनती है। डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 132, ये कुछ बहुत बड़ा प्रश्न है, पहले प्रश्न को पढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 132, स्तंभ कोशिका अनुसंधान के क्षेत्र में नवीनतम विकास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन पहला है कि बीज पुटी अवस्था पर भ्रूण मानव स्तंभ कोशिकाओं का एकमात्र स्रोत है, ये सरासर गलत है, एकमात्र स्रोत नहीं है। ऑप्शन दूसरा है कि स्तंभ कोशिकाएं बीज पुटिकों को नष्ट किए बिना प्राप्त की जा सकती है, ऐसा नहीं हो सकता, तो दूसरा भी ऑप्शन हमारा गलत हो सकता है। बाकी और भी देखते हैं। तीसरा, स्तंभ कोशिकाएं वस्तुतः अनंत काल तक स्वयं ही पात्र सजीवित हो सकती है, क्योंकि उसका खुद का माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया होता है वो जो ऊर्जा का निर्माण करता है, तो इस तरह से हो सकती है। तीसरा विकल्प तो सही हो सकता है, और भी विकल्प हैं उसको देख लेते हैं। भारतीय अनुसंधान केंद्र में कुछ कोशिका रेखाओं का ही सृजन किया जिन्हें कई प्रकार के ऊतकों में विकसित किया जा सकता है, ये भी ये शोध हुआ ही है, तो विकल्प हमारा डी वाला सही हो जाएगा, तीसरा और चौथा ऑप्शन। प्रश्न नंबर 133 पर आ जाते हैं और यह प्रश्न कह रहा है कि तो ये थोड़ा इधर कर देते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्राणियों में स्तंभ कोशिकाओं के प्रत्यारोपण के संदर्भ में असत्य कथन आपको बताना है प्रश्न नंबर 133 में। तो असत्य की बात करती है, केवल भ्रूण में पाई जाती है, ऐसा चीज नहीं है। डी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 134, प्रकंपित कोशिका मृत्यु के कोशिकीय और आणविक नियंत्रण को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो वो हम कहते हैं एमापटासिस, उसको कहा जाता है एमापटासिस। ए वाला विकल्प 134 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 135, हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद है, तो कौन है जो एटीपी अधिक उत्पन्न करता है? तो वो कौन सा करने का कार्य करता है? क्रेब्स साइकिल। कहाँ चलता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। 136, निम्नलिखित में से किसकी कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है? कोई एंजाइम नहीं होता है किस कोशिका में, वो आपको बताना है। 136 का विकल्प जो होगा विषाणु वायरस, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 137, कोशिका का शक्ति स्रोत होता है माइटोकॉन्ड्रिया, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 138, डीएनए की खोज किसने की थी वो आपको बताना है। बहुत अच्छा प्रश्न है प्रश्न नंबर 138 का विकल्प जो हमारा होगा वो हो जाएगा जेम्स वाटसन एवं फ्रांसिस क्रिक, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 38 का, 138 का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ उनतालीस, संवहनी वैस्कुलर पौधों में पानी ऊपर किससे जाता है आपको बताना है। तो जाइलम टिश्यू से जाता है, ध्यान रखिएगा, डी वाला विकल्प सही हो जाएगा एक सौ उनतालीस का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 140, पुरुष जीन संगठन होता है। पुरुष पुरुष में कौन से पाए जाते हैं? तो एक्स वाई पाया जाता है ना, हाँ, महिलाओं में एक्स एक्स पाया जाता है, तो ध्यान रखिएगा बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 141, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम डीएनए का संश्लेषण किया था तो हरगोविंद खुराना जी थे, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 141 का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 142, तना काट आमतौर पर किसके प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है? किसके प्रवर्धन के लिए प्रयोग किया जाता है? तो वो गन्ना के लिए, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, क्योंकि गन्ना देखे होंगे ना हर जगह ऐसे ऐसे कटा हट रहता है, तो उसी को तना काट आमतौर पर किसके प्रवर्धन में किया जाता है? तो गन्ना में। प्रश्न नंबर एक सौ तिरालीस, अस्सी प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत से अधिक सेल में सेल से पाए जाने वाला पदार्थ है वो आपको बताना है। सेल से कौन सा अस्सी प्रतिशत अधिक पदार्थ पाया जाता है? प्रश्न नंबर एक सौ तिरालीस, तो वो होता है जल, क्योंकि जल से ही उसमें भरा रहता है, जल ही कोशिका द्रव्य होता है, केंद्रक द्रव्य होता है, तो नाइन्टी परसेंटेज द्रव्य ही पाया जाता है, इसीलिए जल, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा।
पदार्थ के रूप में पानी ही सबसे ज्यादा पाया जाता है कोशिकाओं में। प्रश्न नंबर एक सौ चौवालीस, मानव की पहचान को सुनिश्चित करने के लिए जैव प्रौद्योगिकी आधारित अत्याधुनिक तकनीक को काम में लाया जाता है। किसको लाया जाता है अत्याधुनिक काम में? तो वो होता है डीएनए फिंगर प्रिंटिंग को। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा एक सौ चौवालीस का। प्रश्न नंबर एक सौ पैंतालीस, निम्नलिखित में से कौन जीवन की आधारभूत इकाई है? तो वो होता है कोशिका। पैंतालीस का एक सौ ए वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। कोशिका ही जीवन की आधारभूत इकाई है। प्रश्न नंबर एक सौ छियालीस, जंतु एवं पादपों में नई कोशिकाओं का निर्माण होता है। कैसे निर्माण होता है? तो वो होता है कैसे? देखिए पूर्ववर्ती स्थिति कोशिकाओं में विभाजन से, हाँ पूर्ववर्ती कोशिकाएं जो होती हैं उसके विभाजन से जो है नई कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो डी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ सैंतालीस, झिल्ली रहित अंगक राइबोसोम मिलते हैं। किसमें मिलते हैं? झिल्ली रहित, यानी कि इस पर झिल्ली नहीं पाई जाती है, वो राइबोसोम जो है प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में पाए जाते हैं। केवल ए वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर एक सौ सैंतालीस का। देखिए ये दोनों में कह सकते हैं आप, दोनों में, क्योंकि यूकैरियोटिक में भी पाया जाता है, प्रोकैरियोटिक में, तो आप एक किसी एक को तो कह नहीं सकते हैं, तो हम सी के साथ जाएंगे। दोनों में पाया जाता है, राइबोसोम दोनों में पाया जाता है, लेकिन झिल्ली रहित भी दोनों में पाया जाता है, ये बात को ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ अड़तालीस, पौधों में प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक प्रकाशीय ऊर्जा को किस लवक द्वारा संचित किया जाता है? किस लवक द्वारा संचित किया जाता है वो आपको बताना है। तो किससे? हरित लवक द्वारा। बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ उनचास, मानव शरीर में किस कोशिकांग में प्रोटीन का संश्लेषण होता है? वो आपको बताना है। राइबोसोम, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ पचास, जैव कोशिका में निम्न में से अनुपस्थित होता है। जैव कोशिका में क्या अनुपस्थित होता है? तो वो अनुपस्थित होता है सेलुलोज नहीं होता है, कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, तो इसे ध्यान रखिएगा, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ इक्यावन, डीएनए की श्रृंखला बधी होती है। किसमें बधी होती है डीएनए की श्रृंखला? तो वो बधी होती है हाइड्रोजन बंधों से बधी होती है। तो डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर एक सौ इक्यावन का। प्रश्न नंबर एक सौ बावन है कि डीएनए बहुलक है, किसका बहुलक है? तो न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड का जो बहुलक होता है, विकल्प जो हमारा ए वाला सही हो जाएगा। बहुत बार ऐसे प्रश्न बने हुए हैं। तो ये थे कोशिका से रिलेटेड हमारा पार्ट थ्री, जिसमें हमने सभी कोशिकाओं से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एंड डेढ़ सौ क्वेश्चन जो है कवर कर लिए हैं। आगे बायोलॉजी का जो भी टॉपिक रहेगा उसको हम लेकर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। चलिए आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you, thank you for watching this video.